Hello everyone, welcome to Ravi Aditi classes. Friends, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Current Affairs का एक काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक। टॉपिक का नाम है obituaries 2024। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम जनवरी से लेकर के जून तक के जितने भी फेमस ऑब्यूटरीज हैं उनके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। मैंने यहाँ पे आपके लिए टॉप 70 क्वेश्चंस लिए हैं और सारे क्वेश्चंस फ्रेंड्स यहाँ पे सिलेक्टेड और मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। तो अगर आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल होने वाला है। पूरे वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है फ्रेंड्स आपके अपकमिंग एग्जाम्स के लिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपका पहला क्वेश्चन है, in June 2024 which state's former governor Muralidhar Chandrakant Bhandare passed away at the age of 95। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए, जून 2024 में किस राज्य के पूर्व राज्यपाल, नाम है मुरलीधर चंद्रकांत भंडारे, का यहाँ पे 95 वर्ष की आयु में निधन हो गया है। फ्रेंड्स बात करें यहाँ पे मुरलीधर चंद्रकांत भंडारे का, तो ये उड़ीसा के फॉर्मर गवर्नर रह चुके हैं। तो option number C right answer होगा। 95 ईयर्स की एज में इनका यहाँ पे निधन हो गया है। इनसे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ पे डिस्कस करेंगे। Former Orissa governor Muralidhar Chandrakant Bhandare has passed away at the age of 95। Rao Bhandare was a senior leader of Maharashtra Congress in Mumbai on December 10, 1928। यहाँ पर 10 दिसंबर 1928 को मुंबई में राव भंडारे महाराष्ट्र कांग्रेस के वरिष्ठ नेता थे। He served as a member of Rajya Sabha for 3 terms. He was elected in June 1980, April 1982 and April 1988. तो फ्रेंड्स ये 3 कार्यकाल में राज्यसभा के सदस्य रहे थे। कब कब? एक बार 1980 में, 82 में और 1988 में। अगला क्वेश्चन है, in June 2024 DLS method creator Frank Duckworth has passed away at the age of 84। He was from which country? Friends DLS method बनाने वाले फ्रैंक डकवर्थ का जो है 84 वर्ष की आयु में निधन हो गया है। आपको बताना है ये किस देश से थे। तो फ्रेंड्स ये बिलोंग करते थे इंग्लैंड से। Right answer option number A होगा। तो फ्रेंड्स आपको हर एक क्वेश्चन में यहाँ पे पिक्चर भी देखने को मिल जाएगा जो भी है, तो इससे आपको याद करने में काफ़ी आसानी होगी, राइट। तो यहाँ देखिए उनके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। फ्रेंड्स हर एक क्वेश्चन में आप, हम आपको जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट हो सकता है, जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए इंपॉर्टेंट है, वो बताने वाले हैं, राइट। तो अगर आपको वीडियो का जो कंटेंट है और हमारी जो वीडियो की क्वालिटी है अच्छी लग रही है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। ऐसे और भी कंटेंट हम आपके लिए लाते रहेंगे। ओके, जो भी एग्जाम ओरिएंटेड टॉपिक्स होते हैं वो आपको हमारे चैनल पे मिलते रहेंगे। तो इनके बारे में देखिए, Frank Duckworth was a legendary statistician of England, ठीक है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स फ्रैंक डकवर्थ जो थे ये इंग्लैंड के दिग्गज स्टैटिशियन थे। In 1997 he along with Tony Lewis devised a method to set revised targets for a rain interrupted match, which was officially implemented by the ICC in 2001.
तो 1997 में इन्होंने टोनी लुइस के साथ मिलकर फ्रेंड्स बारिश से बाधित मैच के लिए रिवाइज टारगेट सेट करने के लिए एक मेथड को तैयार किया था, जिसको आईसीसी ने 2001 में अधिकृत रूप से लागू भी किया था। डीएलएस का फुल फॉर्म है फ्रेंड्स यहाँ पे डकवर्थ लुइस स्टर्न मेथड। ठीक है, अगला क्वेश्चन है President Ebrahim Raisi has died at the age of 63 in a helicopter crash in May 2024. He was the president of which country? तो यहाँ पे फ्रेंड्स मई 2024 में हुए हेलीकॉप्टर हादसे में राष्ट्रपति इब्राहिम राइसी की 63 वर्ष की आयु में निधन हो गया है। ये किस देश के राष्ट्रपति थे? राइट आंसर है फ्रेंड्स ईरान। ठीक है, ईरान के राष्ट्रपति थे इब्राहिम रईसी, जिनका हेलीकॉप्टर क्रैश में डेथ हो गया है। देखिए, Iran President Ebrahim Raisi has died at the age of 63 in a helicopter crash. President Ebrahim Raisi and Foreign Minister Hossein Amir Abdollahian were among seven others on the board on the helicopter. तो यहाँ पे ईरान के राष्ट्रपति इब्राहिम राइसी का हेलीकॉप्टर क्रैश में 63 वर्ष के आयु में निधन हो गया है। हेलीकॉप्टर में राष्ट्रपति इब्राहिम राइसी और विदेश मंत्री हुसैन अमीर अब्दुल्लाहियान के अलावा सात अन्य लोग भी सवार थे। All nine people on the board the helicopter were killed. तो इसमें जितने भी लोग थे, नौ लोग थे, इन नौ लोगों की यहाँ पे ये मारे गए। ठीक है, अगला question, in May 2024 Nobel Prize winner in the field of literature Alice Munro has passed away at the age of 92. She was from which country? यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, नोबेल प्राइज़ विनर हैं एलिस मुनरो, लिटरेचर के फील्ड में इन्हें ये अवार्ड दिया गया था। आपको बताना है कि ये कौन से कंट्री से बिलोंग करती हैं, इनका हाल ही में डेथ हो गया है एट द एज ऑफ 92। तो करेक्ट आंसर है फ्रेंड्स कनाडा। ठीक है, कनाडा से बिलोंग करती हैं एलिस मुनरो। इनके बारे में देखिए, एग्जाम में आपसे ये भी पूछा जा सकता है फ्रेंड्स कि एलिस मुनरो जिनका हाल ही में डेथ हुआ है, इन्हें नोबेल प्राइज़ दिया गया था, तो आपको बताना है ये किस फील्ड में इन्हें नोबेल प्राइज़ दिया गया है। तो ऐसे क्वेश्चन भी एग्जाम में आ सकते हैं, तो लिटरेचर इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, इनके बारे में देखिए, Alice Munro Canadian author has died in Ontario at the age of 92. She became the first Canadian to receive the Nobel Prize in Literature in 2013. Very very important point. तो पहली ऐसे कैनेडियन थी जिन्हें नोबेल प्राइज़ दिया गया था लिटरेचर के फील्ड में 2013 में। ईयर आपको याद रखना है, इन्हें 2013 में जो है नोबेल प्राइज़ दिया गया था। अगला question, the world's oldest person Juan Vicente Perez Mora has passed away at the age of 114. He was from which country? तो यहाँ पे फ्रेंड्स विश्व के सबसे बुजुर्ग व्यक्ति थे जुआन विसेंट पेरेज मोरा, इनका 114 वर्ष की आयु में निधन हो गया है। तो ये कौन से यहाँ पे देश से थे? तो फ्रेंड्स ये वेनेजुएला से थे। Next, in June 2024 Mumbai Cricket Association's honorary president Amol Kale passed away at the age of 47 during the Indo Pak match. He was from which state? तो यहाँ पे जून 2024 में मुंबई क्रिकेट एसोसिएशन के मानद अध्यक्ष अमोल काले का भारत पाक मैच के दौरान 47 वर्ष की आयु में निधन हो गया है। ये किस राज्य से थे? ये फ्रेंड्स बिलोंग करते थे महाराष्ट्र से।
तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, मुंबई क्रिकेट एसोसिएशन के प्रेसिडेंट थे अमोल काले, जिनका यहाँ पे कार्डियक अरेस्ट की वजह से न्यूयॉर्क में जो है निधन हो गया है। Amol Kale was born in Nagpur, तो इनका जन्म नागपुर में हुआ था। Kale was also a trustee at Tirumala Tirupati Devasthanam, Tirupati, Andhra Pradesh. तो ये काले जो है तिरुमला तिरुपति देवस्थानम, तिरुपति, आंध्र प्रदेश के ट्रस्टी भी थे। Next question, vice president Saulos Chilima who died in a plane crash in June 2024 belongs to which country? तो सोलोस चिलीमा फ्रेंड्स ये बिलोंग करते थे मलावी से, ठीक है, जिनका हाल ही में जो यहाँ पे प्लेन क्रैश से निधन हो गया है। अगला question, in May 2024 Oscar winning composer Jan A P Kaczmarek passed away at the age of seventy four, seventy one. He belong to which country? तो यहाँ पे फ्रेंड्स मई 2024 में ऑस्कर विजेता संगीतकार जान ए पी काक काकजमारेक का 71 वर्ष की आयु में निधन हो गया है। ये किस देश से थे फ्रेंड्स? ये पोलैंड से थे। नेक्स्ट रहेगा, in the year 2024 former deputy chief minister and senior BJP leader Sushil Kumar Modi has passed away at the age of 72। He was from which state? Friends former deputy chief minister रह चुके हैं और सीनियर बीजेपी लीडर थे सुशील कुमार मोदी, बिहार से बिलोंग करते थे, जिनका हाल ही में निधन हो गया है एट द एज ऑफ 72। देखिए, सीनियर भारतीय जनता पार्टी लीडर और former deputy chief minister of Bihar Sushil Kumar Modi has passed away at in New Delhi at the age of 72। He was suffering from cancer. तो कैंसर से ये सफ़र कर रहे थे, इनका हाल ही में डेथ हो गया है। Sushil Modi has served as the former deputy chief minister of Bihar for more than 11 years in 2 terms. तो यहाँ पे फ्रेंड्स दो कार्यकालों में इन्होंने 11 वर्षों से भी अधिक समय के लिए बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री के कार्य मतलब रूप में कार्य किया हुआ है। Next question, in the year 2024 former bureaucrat Moosa Raza has passed away at the age of 87। He was from which state? तो फ्रेंड्स ये बिलोंग करते थे तमिलनाडु से। Option number A right answer होगा। इनके बारे में थोड़ा डिटेल में डिस्कस करें। रिटायर्ड गुजरात कैडर आईएएस हैं Moosa Raza, who was the Chief Secretary of Jammu and Kashmir in 1989-90 has passed away in Chennai. Friends यहाँ पे गुजरात कैडर के सेवानिवृत्त आईएएस थे मूसा रज़ा, जो कि 1989 से 90 में जम्मू कश्मीर के मुख्य सचिव थे। इनका चेन्नई में निधन हो गया है। इनकी एज 87 थी। Moosa Raza was eventually also the chairman of South Indian Educational Trust. His book of Nawabs and Nightingales is a collection of his early experiences in the Indian Administrative Services. तो मूसा रज़ा फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए साउथ इंडियन एजुकेशनल ट्रस्ट के यहाँ पे चेयरमैन भी थे और इनकी जो अर्ली यहाँ पे एक्सपीरियंसेस थे एज ए आईएएस ये इन्होंने बताई थी in his book of Nawabs and Nightingales में, ठीक है। तो आपसे एग्जाम में ये भी पूछा जा सकता है कि ऑफ नवाब्स एंड नाइटिंगल्स है ना, इसमें ये किसके द्वारा लिखी गई है, तो राइट आंसर यहाँ पे मूसा रज़ा होगा। अगला question, actor Bernard Hill who played the role of Captain Edward Smith in the film Titanic has died at the age of 79। He was from which country? तो फ्रेंड्स ये बिलोंग करते थे ब्रिटेन से।
Next, in May 2024 Uma Ramanan has passed away at the age of 72. Who was she? तो फ्रेंड्स, उमा रामनन जिनका 72 वर्ष की आयु में निधन हो गया है, आपको बताना ये कौन थी। तो फ्रेंड्स, ये एक प्लेबैक सिंगर थी जिनका जो है यहाँ पे 72 ईयर्स की एज में यहाँ पे डेथ हो गया है। Uma Ramanan was a trained classical singer. She was from the state of Tamil Nadu. तो तमिलनाडु से बिलोंग करती थी। अगला, in March 2024 the chairman of Ramakrishna Mission has passed away at the age of 95. What was his name? March 2024 में रामकृष्ण मिशन के अध्यक्ष का यहाँ पे देखिए 95 वर्ष की आयु में निधन हो गया है। इनका नाम क्या था आपको बताना है। तो राइट आंसर होगा option number D, option D right answer. देखिए Swami Smarananda Maharaj. Swami Smarananda Maharaj became the sixteenth president of Ramakrishna Math and Ramakrishna Mission in 2017. तो 2017 में ये सोलहवें प्रेसिडेंट बने थे रामकृष्ण मठ और रामकृष्ण मिशन के। Next, former Indian international cricketer David Johnson has passed away at the age of 52. He was from which state? Friends, ये बिलोंग करते थे कर्नाटक से। इनके बारे में देखिए, फॉर्मर इंडियन इंटरनेशनल क्रिकेटर और Karnataka right arm fast bowler David Johnson, जिनका यहाँ पे 52 ईयर्स के एज में डेथ हो गया है, ये कर्नाटक से बिलोंग करते थे। अगला है, in June 2024 famous historian P Thankappan Nair has passed away at the age of 91. Where was he born? तो यहाँ पे फ्रेंड्स इनका जन्म हुआ था एर्नाकुलम केरला में। डिटेल में समझते हैं इनके बारे में। देखिए, रिनाउंड ऑथर और रिसर्चर थे P Thankappan Nair, who was known as the barefoot historian of Calcutta, has passed away at the age of 91. तो यहाँ पे देखिए जाने माने लेखक और शोधकर्ता थे पी थंकप्पन नायर, जिन्हें कलकत्ता के नंगे पांव इतिहासकार के रूप में भी जाना जाता था। इनका जो है 91 वर्ष की आयु में निधन हो गया है। इनका जन्म कब हुआ था? 1933 में हुआ था। देखिए कहाँ, मंजापारा, एर्नाकुलम, केरला में। His book was Job Charnock, founder of Calcutta. ठीक है, तो इनके द्वारा लिखा गया था एक बुक जिसका नाम है Job Charnock, founder of Calcutta, published for the first time in 1977, जो कि पब्लिश हुई थी 1977 में। His latest book Gandhi ji in Calcutta was published in the year July 2019. तो इनकी जो रिसेंट बुक थी, लेटेस्ट बुक, वो थी गांधी जी इन कैलकाटा, जो कि 2019 में पब्लिश हुई थी। फ्रेंड्स आगे बढ़ेंगे। In June 2024 Srinivas Hegde, who was the director of Chandrayaan 1 mission, has passed away at the age of 71. In which year was the mission launched? Friends देखिए, चंद्रयान 1 मिशन के जो डायरेक्टर थे श्रीनिवास हेगड़े, इनका 71 वर्ष की आयु में निधन हो गया है। तो आपको बताना है कि जो चंद्रयान 1 मिशन है ये कब लॉन्च किया गया था। फ्रेंड्स इसको 2008 में लॉन्च किया गया था। तो देखिए श्रीनिवास हेगड़े जो कि मिशन डायरेक्टर थे इंडिया की पहले मून मिशन चंद्रयान 1 का, इनका जो है निधन हो गया है बेंगलुरु में। Srinivas Hegde has worked with ISRO, Indian Space Research Organisation, for more than 3 decades, right.
अगला है former Indian army officer Colonel Vaibhav Anil Kale has died at the age of 46 after an attack on his vehicle in Gaza Rafah city in May 2024. He was from which state? तो फ्रेंड्स ये बिलोंग करते थे, करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे महाराष्ट्र, ऑप्शन नंबर डी। तो यहाँ पे बात करें इनके बारे में, Vaibhav Anil Kale was currently serving at the United Nation as a staff member of United Nation Security and Security Department in Gaza. 46-year-old Vaibhav Kale was born in Maharashtra. He joined the Indian Army in 1998. Next question, Richard Rick Slayman, the first person to get a pig kidney, has died. He was from which country? ये क्वेश्चन आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, डबल स्टार कर लीजिएगा। सुअर के किडनी लगवाने वाले पहले शख्स रिचर्ड रिक स्लैमन की यहाँ पे मौत हो गई है। ये किस देश से थे? फ्रेंड्स ये अमेरिका से थे। अगला question, Padmashri awardee writer Malati Joshi has passed away at the age of 90. She was from which state? तो मालती जोशी फ्रेंड्स ये बिलोंग करती थी महाराष्ट्र से, जिनका 90 वर्ष के आयु में यहाँ पे निधन हो गया है। तो वेटरन स्टोरी राइटर और पद्मश्री अवार्डी हैं Malati Joshi. At the age of 90 इनका डेथ हो गया है। She was awarded with Padmashri in 2018. 2018 में इन्हें जो है पद्मश्री दिया गया था। Malati Joshi was born on fourth June 1934 in Aurangabad, Maharashtra. इनका जन्म कहाँ हुआ था? औरंगाबाद महाराष्ट्र में 1934 में। तो फ्रेंड्स आगे जाने से पहले कुछ यहाँ पे इंपॉर्टेंट जो मोस्ट पॉपुलर ऑब्यूटरीज हैं उनके बारे में एक बार जस्ट रिवाइज करेंगे। देखिए वेटरन स्पोर्ट जर्नलिस्ट हैं हरपाल सिंह बेदी, इनका यहाँ पे निधन हो गया है जून 2024 में। नेक्स्ट देखिए, in May 2024 Disney great song writer Richard N Sherman has passed away at the age of 95. In May 2024 renowned Urdu writer हैं Salam bin Razak passed away at the age of 83. In 2004 he was awarded the prestigious Sahitya Akademi Award for Urdu literature. तो उर्दू लिटरेचर के लिए साहित्य अकेडमी अवार्ड दिया गया था सलाम बिन रज़क को, जिनका हाल ही में निधन हो गया है। नेक्स्ट है, in May 2024 former Boeing CEO Frank Shrontz has died at the age of 92. तो ये भी कुछ इंपॉर्टेंट ऑब्यूटरीज हैं, आपको साथ में याद रखने हैं। आगे बढ़ते हैं और आपका अगला क्वेश्चन देखिए, in May 2024 Kamla Beniwal, the first women minister of Rajasthan and governor of Tripura, Mizoram including Gujarat, has passed away at the age of 97. Where was she born? तो यहाँ पे कमला बेनीवाल, ध्यान रखिए फ्रेंड्स, पहली वुमेन मिनिस्टर थी ये राजस्थान की, साथ में ये गवर्नर रह चुकी हैं त्रिपुरा की, मिजोरम की और गुजरात की। तो इनका हाल ही में निधन हो गया है। आपको बताना है ये कौन से यहाँ पे इनका जन्म कहाँ पे हुआ था। तो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी, झुंझुनू, राजस्थान। देखिए राजस्थान की पहली women minister Kamla Beniwal has passed away on fifteenth May 2024 in Jaipur, Rajasthan. She was 97.
आगे बढ़ते हैं। In April 2024 European scientist Peter Higgs has died at the age of 94। He received the 2013 Nobel Prize in Physics for whose invention? तो अप्रैल 2024 में यूरोपीय वैज्ञानिक पीटर हिग्स का 94 वर्ष की आयु में निधन हो गया है। इनको भौतिकी में 2013 का नोबेल पुरस्कार किसके आविष्कार के लिए मिला था? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर है फ्रेंड्स, देखिए गॉड पार्टिकल के यहाँ पे आविष्कार के लिए, इन्वेंशन के लिए इन्हें ये अवार्ड दिया गया था। बात करें इनके बारे में, फिजिसिस्ट पीटर हिग्स जिनका यहाँ पे 94 ईयर्स के एज में डेथ हो गया है। ये कौन से कंट्री से थे? ब्रिटेन से थे। Peter Higgs got fame with the discovery of Higgs boson particle, जिसे गॉड पार्टिकल कहा जाता है। इसके अलावा इन्होंने गॉड पार्टिकल की खोज कब की थी? 1964 में। आगे बढ़ते हैं। In June 2024 former Indian footballer and famous coach T K Chathunni has passed away at the age of 79। He was from which state? Friends ये बिलोंग करते थे केरला से। इनके बारे में देखिए, टी के चथुन्नी है ना, in 1979 he became the coach of Kerala Santosh Trophy team. तो केरला के संतोष ट्रॉफी टीम के ये कोच थे। Chathunni also wrote autobiography titled Football My Soul. ठीक है, इनकी ऑटोबायोग्राफी थी Football My Soul, in which he wrote about the impact football had on his life and career. तो उनके लाइफ में और करियर में फुटबॉल का क्या रोल था, इम्पैक्ट था, ये सब इन्होंने अपने ऑटोबायोग्राफी में बताया था। Next question, in the year 2024 famous poet, writer and Padma Shri recipient Surjit Patar has passed away at the age of 79। He was from which state? तो ये बिलोंग करते थे फ्रेंड्स इनमें से। करेक्ट आंसर है पंजाब। बात करें इनके बारे में, देखिए सुरजीत पटार जो कि रिनाउंड पंजाबी पोएट थे, राइटर थे, पद्मश्री रिसिपिएंट थे। तो यहाँ पे इन्हें फ्रेंड्स 79 ईयर्स की यहाँ पे एज में इनका डेथ हो गया है लुधियाना पंजाब में। His achievements were recognized at the highest level when he was awarded the Padma Shri in 2012. तो फ्रेंड्स पद्मश्री इन्हें 2012 में दिया गया था, ये पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगला, in June 2024 renowned Indian environmentalist A J T John Singh passed away at the age of 78। He was from which state? Right answer Tamil Nadu. इनके बारे में देखिएगा, an important Indian wildlife scientist and environmentalist named Asir Jawahar Thomas John Singh has passed away. 78 years था इनका एज। इनका यहाँ जन्म कहाँ पे हुआ था? नांगुनेरी तमिलनाडु में जन्म हुआ था। During his work John Singh was the great help in saving many species such as Asiatic elephant, Asiatic lion and many more. तो इनका यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बड़ा रोल था फॉर सेविंग एशियाटिक एलिफेंट और एशियाटिक लायन और बाकी काफ़ी सारे स्पीशीज़। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in June 2024 the late internationally renowned artist Pandit Rajeev Taranath has passed away at the age of 92। Which musical instrument was he related to? Very very important, double star करिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आ सकता है एग्जाम में। ये फ्रेंड्स सरोद से एसोसिएटेड हैं।
देखिए, internationally acclaimed sarod maestro Pandit Rajeev Taranath, जिनका यहाँ पे 92 ईयर्स के एज में डेथ हो गया है, कर्नाटका से बिलोंग करते थे। इनका जन्म हुआ था अक्टूबर 17, 1932 को और इन्हें कर्नाटका कलाश्री अवार्ड 1993 में दिया गया था, कर्नाटका राज्योत्सव अवार्ड 1996 में और संगीत कला रत्न ज्योति सुब्रमण्य अवार्ड भी इन्हें दिया गया है। Next question, Apollo 8 astronaut William Anders, who took a picture of Earth rise from space in June 2024, has died in a plane crash at the age of 90. He was from which country? Friends, ये बिलोंग करते थे हांगकांग से। देखिए, रिटायर्ड एस्ट्रोनॉट थे विलियम एंडर्स, जो कि one of the first three humans थे जो कि ऑर्बिट में गए थे मून के, who photographed an earth rise during NASA's Apollo 8 mission has died in a plane crash. इनका जन्म कहाँ पे हुआ था? हांगकांग में हुआ था अक्टूबर 17, 1933 को। अगला, in June 2024 Ramoji Rao, the founder of Eenadu group and Ramoji Film City, has passed away at the age of 88. Where was he born? तो फ्रेंड्स, इनका यहाँ पे जन्म हुआ था पेद्दापारुपुडी, आंध्र प्रदेश में। अगला, in May 2024 Oscar winning Albert Toland Ruddy has passed away at the age of 94. He was, who was he? तो फ्रेंड्स, ये एक फिल्म प्रोड्यूसर थे। देखिए, कैनेडियन अमेरिकन फिल्म और टीवी प्रोड्यूसर थे एल्बर्ट एस रूडी, जिन्होंने ऑस्कर भी जीता था for the Godfather and Million Dollar Baby के लिए, और इनका जो है यहाँ पे डेथ हो गया है एट द एज ऑफ 94। चलिए अगला क्वेश्चन रहेगा, in May 2024 industrialist Raghunandan Kamath, popularly known as ice cream man of India, has passed away at the age of 75. He was from which state? Double star करिए, very important question. Ice cream man of India के नाम से जाना जाता था फ्रेंड्स रघुनंदन कामत को, तो इनका यहाँ पे डेथ हो गया एट द एज ऑफ 75। ये कर्नाटका से बिलोंग करते थे। तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस करेंगे। इंडस्ट्रियलिस्ट हैं रघुनंदन कामत, जिन्हें ice cream man of India के नाम से जाना जाता था। इनका डेथ हुआ है एट द एज ऑफ 75। तो इन्होंने नेचुरल आइसक्रीम की फाउंडेशन की थी और इनका जन्म हुआ था मुल्की, अ सिटी इन कर्नाटका में। अगला, in the year 2024 former union minister V Srinivas Prasad has passed away at the age of 76. He was from which state? Friends, ये बिलोंग करते थे कर्नाटक से। तो देखिए, ये, ये पहले यूनियन मिनिस्टर भी रह चुके हैं। तो भारतीय जनता पार्टी के एमपी और फॉर्मर यूनियन मिनिस्टर रहे हैं वी श्रीनिवास प्रसाद, जिनका यहाँ पे डेथ हो गया है एट द एज ऑफ 76। इनका जन्म हुआ था फ्रेंड्स 6 अगस्त 1947 को अशोकपुरम, मैसूर डिस्ट्रिक्ट ऑफ कर्नाटका में। नेक्स्ट रहेगा, in the year 2024 the famous novelist the New York trilogy Paul Auster has passed away at the age of 77. He was from which country? तो फेमस नॉवेलिस्ट रहे हैं फ्रेंड्स पॉल ऑस्टर, जिनकी नॉवल थी द न्यू यॉर्क ट्रायोलॉजी, इनका at the age of 77 निधन हो गया है। आपको बताना है ये कौन से कंट्री से हैं, तो ये बिलोंग करते हैं अमेरिका से। इनके बारे में जानेंगे। The New Jersey born author was known for several acclaimed works. जैसे इनकी वर्क्स कौन कौन से हैं देखिए, द न्यूयॉर्क ट्रायोलॉजी, इसके अलावा द बुक ऑफ इल्यूजन्स। आगे बढ़ेंगे, renowned journalist, publisher and editor of daily Hindi Milap Vinay Veer has passed away at the age of 72। He was from which state? Friends, ये बिलोंग करते थे तेलंगाना से। Next, in the year 2024, renowned writer, cultural critic and father of Indian psychology Sudhir Kakar has passed away at the age of 85. He was from which state? तो क्वेश्चन है फ्रेंड्स, वर्ष 2024 में प्रसिद्ध लेखक, सांस्कृतिक आलोचक और भारतीय मनोविज्ञान के जनक सुधीर कक्कड़ का 85 वर्ष के आयु में निधन हो गया है। ये किस राज्य से बिलोंग करते थे आपको बताना है। राइट आंसर होगा उत्तराखंड। अगला question, in April 2024 former cricketer Raman Subba Rao has passed away at the age of 92। He was from which country? Correct answer है इंग्लैंड। आगे बढ़ेंगे फ्रेंड्स और आपका अगला question, K G Jayan who was awarded the Padma Shri in April 2024 has passed away at the age of 90. Who was he? तो अप्रैल 2024 में फ्रेंड्स पद्मश्री से सम्मानित किए गए थे के जी जयन, जिनका 90 वर्ष की आयु में निधन हो गया है। आपको बताना है ये इनमें से क्या थे। तो फ्रेंड्स ये एक फेमस म्यूजिशियन थे। इनके बारे में देखिए, in 2019 the government of India approved the K G Jayan was awarded the Padma Shri, the country's fourth highest civilian award. तो हमारे कंट्री का फोर्थ हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है पद्मश्री, जो दिया गया था के जी जयन को। Next, where was the oldest surviving pilot of Indian Air Force Dalip Singh Majithia passed away at the age of 103? Very important question, भारतीय वायुसेना के सबसे बुजुर्ग जीवित पायलट दलीप सिंह मजीठिया का 103 वर्ष की आयु में निधन हो गया है। इनका जन्म कहाँ पे हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स यहाँ पे शिमला। ठीक है, तो देखिए फाइटर पायलट स्क्वाड्रन लीडर थे दलीप सिंह मजीठिया, जिनका 103 इयर्स के एज में डेथ हो गया है। इनका जन्म हुआ था 27 जुलाई 1920 को शिमला में। Next question, ICC hall of fame spinner Derek Underwood has passed away at the age of 78। He belong to which country? तो फ्रेंड्स ये बिलोंग करते थे इंग्लैंड से। अगला, in April 2024 O J Simpson has died of cancer at the age of 76। Who was he? तो फ्रेंड्स ये यहाँ पे एक्टर और फुटबॉलर दोनों थे, तो both A and B right answer होगा। इनके बारे में देखिए, Orenthal James Simpson was an American football player and actor. He has passed away at the age of 76।
Next, in April 2024 which country's former leg spinner Jack Alabaster has passed away at the age of 93? तो अप्रैल 2024 में किस देश के पूर्व लेग स्पिनर जैक अल्बास्टर का 93 साल के उम्र में जो है निधन हो गया है? तो यहाँ पे राइट आंसर होगा फ्रेंड्स न्यूजीलैंड। आगे बढ़ेंगे, in April 2024 Vishweshwar Rao passed away at the age of 64। Who was he? तो फ्रेंड्स ये एक तमिल एक्टर थे। अगला, in March 2024 Nobel laureate Daniel Kahneman has passed away at the age of 90। He received the Nobel Prize in which field? Very very important question, again double star करिए। तो फ्रेंड्स डेनियल कैनेमैन को जो है नोबेल प्राइज़ दिया गया था बिहेवियर इकोनॉमिक्स में। तो यहाँ पे बात कर लेते हैं इनके बारे में। तो देखिए, Daniel Kahneman was awarded the Nobel Memorial Prize in Economic Science in 2002 for his research. कब दिया गया था इनको नोबेल प्राइज़? 2002 में दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in March 2024 the famous writer and former president of Karnataka Sahitya Akademi has passed away after a prolonged illness at the age of 96। What was his name? तो मार्च 2024 में प्रसिद्ध लेखक और कर्नाटक साहित्य अकादमी के पूर्व अध्यक्ष का 96 वर्ष की आयु में लंबी बीमारी के बाद निधन हो गया है। इनका नाम क्या था? तो फ्रेंड्स इनका नाम है गुरुलिंग कापसे। अगला, in March 2024 the Tamil actor passed away due to heart disease. What was his name? इनका नाम था फ्रेंड्स लक्ष्मी नारायण शेषु। आगे बढ़ेंगे, in March 2024 Oscar winning star Louis Gossett Junior passed away. In which year he was awarded Oscar award? तो फ्रेंड्स इनको 1982 में ऑस्कर अवार्ड दिया गया था। देखिए, for his role in Gunnery Sergeant Emile Foley in An Officer and a Gentleman he won the Academy Award for the best supporting actor 1982 में and he became the first black actor to win in this category. तो friends An Officer and a Gentleman में गनरी सर्जेंट एमिल फोले की भूमिका के लिए उन्हें सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता का अकादमी पुरस्कार दिया गया था और इस श्रेणी में जीतने वाले ये पहले अश्वेत अभिनेता बन गए थे। फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखिएगा, Damodar Raut was the former minister of which state who passed away in March 2024 at the age of 83? तो यहाँ पे फ्रेंड्स फॉर्मर मिनिस्टर रह चुके हैं उड़ीसा के दामोदर राउत, जिनका यहाँ पे 83 ईयर्स के एज में डेथ हो गया है। देखिए फॉर्मर उड़ीसा के मिनिस्टर और 7 टाइम एमएलए दामोदर राउत, इनका डेथ हो गया है friends in the hospital in Bhubaneswar in March 2024 at the age of 83. He was actively involved in the electoral politics from 1970 to 2019. Next question. In March 2024, former member of National Commission for Scheduled Caste and Scheduled Tribe and the prominent Buddhist monk, leader of Ladakh, has passed away at the age of 94. What was his name? तो फ्रेंड्स इनका नाम था Lama Lobsang. Next, which commander of the Apollo 10 lunar mission in March 2024 has passed away at the age of 93? Correct answer हो जाएगा यहाँ पे Tom Stafford.
आगे बढ़ेंगे, what is the name of former shuttler who invented the spin service passed away in the March 2024? तो मार्च 2024 में स्पिन सर्विस को ईजाद करने वाले पूर्व शटलर का निधन हो गया है, उनका नाम क्या है? तो फ्रेंड्स इनका नाम यहाँ पे है Satish Bhatia. Option number D is the right answer. इनके बारे में देखिए, इंडियन शटलर और विंग कमांडर रिटायर्ड सतीश भाटिया, इनका 81 ईयर्स के एज में डेथ हो गया है। He was an A N twelve transport pilot commission in the Indian Air Force in 1964 and last flew in 1993 and a 3-time Thomas Cup player is credited with inventing a spin service. तो इनके बारे में मैं जैसे बता रही हूँ, देखिए वे 1964 में भारतीय वायु सेवा के कमीशन प्राप्त ए एन ट्वेल्व ट्रांसपोर्ट पायलट थे और उन्होंने 1993 में आखिरी बार विमान उड़ाया था और 3 बार थॉमस कप खेलने वाले सतीश को स्पिन सर्विस ईजाद करने का श्रेय दिया जाता है। इसके साथ फ्रेंड्स आपका अगला question, in March 2024 Padma awardee artist Kapil Dev Prasad passed away at the age of 72. In which year was he awarded the Padma Award? तो फ्रेंड्स इनको पद्मा अवार्ड दिया गया था 2023 में। नेक्स्ट है Arun Kumar Sharma passed away in March 2024 at the age of 91. Who was he? तो अरुण कुमार शर्मा फ्रेंड्स ये एक आर्कियोलॉजिस्ट थे जिनका यहाँ पे 91 ईयर्स के एज में डेथ हो गया है और इनको पद्मश्री भी दिया गया था 2017 में। Next in March 2024 senior Congress leader and former governor of which state Aziz Qureshi has passed away at the age of 83. तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। ठीक है, सीनियर कांग्रेस लीडर थे और फॉर्मर गवर्नर थे फ्रेंड्स उत्तर प्रदेश के, जिनका 83 ईयर्स के एज में डेथ हो गया है। Next in March 2024 which country's former prime minister Brian Mulroney has passed away at the age of 84? तो करेक्ट आंसर है कनाडा। अगला question, in February 2024 India's oldest MP and Samajwadi Party leader Shafiqur Rahman Barq has passed away at the age of 94. He was from which state? तो यहाँ के देखिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फ्रेंड्स, देखिए सबसे भारत के सबसे बुजुर्ग सांसद और समाजवादी पार्टी के नेता थे शफीकुर रहमान बर्क। ठीक है, आपको बताना है ये किस राज्य से थे। फ्रेंड्स ये बिलोंग करते थे उत्तर प्रदेश से। Next, which state Congress MLA Raj Venkatappa Nayak has passed away at the age of 64 in February 2024? Correct answer है Karnataka. Next question, in February 2024 the great ghazal singer Pankaj Udhas passed away at the age of 72. He was from which state? Friends ये बिलोंग करते थे गुजरात से। अगला है in February 2024 Kumar Sahani passed away at the age of 83. He was related to which profession? तो फ्रेंड्स ये एक फिल्म प्रोड्यूसर थे। इनके बारे में बात करें तो इंडियन फिल्म इंडस्ट्री के अक्लेम्ड डायरेक्टर कुमार सहानी, इनका 83 इयर्स के एज में डेथ हो गया था कोलकाता में। इनका जन्म कहाँ पे हुआ था? लरकाना सिंध में हुआ था 1940 में। और देखिए ये लीडिंग फिगर थे in the Indian cinema.
फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं और आपका अगला क्वेश्चन देखिएगा, which states cricketer K Hoysala has died of heart attack at the age of 34 in February 2024, he was from which state? तो यहाँ पे के होयसला फ्रेंड्स ये बताना है आपको ये किस स्टेट के क्रिकेटर थे जिनका यहाँ पे हाल ही में हार्ट अटैक की वजह से डेथ हो गया है। तो फ्रेंड्स ये बिलोंग करते थे कर्नाटका से। Next question, which country's 1990 World Cup winning goal scorer Andreas Brehme has passed away at the age of 63 in February 2024? Correct answer है Germany. Option number A correct answer होगा। फ्रेंड्स आगे बढ़ेंगे और इसके साथ ही आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पे इन फरवरी 2024। देखिए, former Lok Sabha speaker and former chief minister of which state Manohar Joshi has passed away at the age of 86। तो यहाँ पे फॉर्मर लोकसभा के स्पीकर भी रह चुके हैं और फॉर्मर चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं। नाम देखिए है मनोहर जोशी। आपको बताना है ये कौन से स्टेट के फॉर्मर सीएम थे। तो फ्रेंड्स ये फॉर्मर सीएम थे महाराष्ट्र के। ठीक है। Next, in February 2024 renowned constitutional jurist and senior Supreme Court advocate Fali S Nariman has passed away at the age of 95. In which year was he awarded the Padma Vibhushan? तो इनको दिया गया है पद्म विभूषण 2007 में। इनके बारे में बात करें तो noted constitutional jurist and senior Supreme Court advocate हैं फली एस नरीमन। इनका यहाँ पे डेथ हुआ है friends at the age of 95 in New Delhi. Nariman's legal acumen was recognised nationally through the Padma Bhushan in 1991 followed by Padma Vibhushan in 2007। तो इनको फ्रेंड्स पद्म भूषण से नवाजा गया है 1991 में और पद्म विभूषण से 2007 में। अगला question, in February 2024 eminent Jain Muni Acharya Vidyasagar Maharaj has passed away at the age of 77। He was born in which state? तो फ्रेंड्स इनका जन्म हुआ था कर्नाटका में। बात करें इनके बारे में तो इनका जन्म हुआ था टेंथ अक्टूबर 1946 को सदलगा कर्नाटका में। He wrote many insightful commentaries, poems and spiritual text including original works. तो इनकी वर्क्स कौन कौन से देख लीजिए, निरंजन शतक, भावना शतक, परीषा जय शतक, सुनीति शतक और श्रमण शतक। फ्रेंड्स आपका अगला क्वेश्चन है, iconic Dum Pukht chef Imtiaz Qureshi has passed away at the age of 93। He was from which state? Friends ये बिलोंग करते थे इनमें से उत्तर प्रदेश से। अगला आता है question, in February 2024 the country's oldest test cricketer Dattaji Rao Gaikwad has passed away at the age of 95। He was from which state? तो फ्रेंड्स यहाँ पे दत्ताजी राव गायकवाड़ ये बिलोंग करते थे अगेन उत्तर प्रदेश से। तो ये कंट्री के ओल्डेस्ट टेस्ट क्रिकेटर थे। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। In February 2024 eminent writer and Padmashri awardee Usha Kiran Khan has passed away at the age of 78। She was from which state? Friends ये बिलोंग करती थी बिहार से। अगला रहेगा, in February 2024 senior artist A Ramachandran passed away at the age of 88। He was from which state? ये बिलोंग करते थे फ्रेंड्स केरला से।
आपका अगला question, in February 2024 former Chilean president Sebastian Pinera has died at the age of 74 in a helicopter crash. How many times did he become president? तो फ्रेंड्स ये दो बार प्रेसिडेंट रह चुके हैं। इनके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बात करें तो इनका डेथ कैसे हुआ है, हेलीकॉप्टर क्रैश से इनका डेथ हुआ है। पिनेरा जिनका एज 74 था was a stalwart in Chilean politics, having served twice as the president from 2010 to 14 and again from 2018 to 22। तो दो बार फ्रेंड्स ये चिली के प्रेसिडेंट रह चुके थे। कब से कब तक देखिए, एक बार 2010 से 2014 तक और दूसरी बार 2018 से 2022 तक। आपका अगला question, in February 2024 poet and Sahitya Akademi awardee Farooq Nazki has passed away at the age of 83। Where was he born? तो फ्रेंड्स इनका जन्म हुआ था जम्मू कश्मीर में। है कौन, इनके बारे में देखिए, Farooq Nazki a respected poet, broadcaster, distinguished recipient of Sahitya Akademi Award. इनका डेथ हो गया है at the age of 83। Born in the beautiful landscape of Kashmir, Farooq Nazki's poetry and travel in the field of broadcasting was inspired by his deep love for culture and language. Next question को देखिए friends, doctor Nitya Anand who discovered India's first oral contraceptive pill Saheli in January 2024 has passed away at the age of 99. He was the in charge of which institution? तो फ्रेंड्स ये सेंट्रल ड्रग रिसर्च इंस्टीट्यूट के इंचार्ज थे। तो इनके बारे में देखिए कौन है ये, डॉक्टर नित्या आनंद, जिन्होंने इंडिया का पहला ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल सहेली को यहाँ पे डिस्कवर किया था। इनका एट द एज ऑफ 99 डेथ हो गया है लखनऊ में और ये इंचार्ज थे सेंट्रल ड्रग रिसर्च इंस्टीट्यूट के, सी डी आर आई के, फ्रॉम 1974 टू 1984। अगला क्वेश्चन देखिए, in January 2024 in the heat of night director Norman Jewison has passed away at the age of 97। He was from which country? तो फ्रेंड्स ये बिलोंग करते थे कनाडा से। इनके बारे में बात करें तो अक्लेम्ड कैनेडियन डायरेक्टर हैं नॉर्मन जूसन, जो कि जाने जाते हैं for his classic film in the heat of night के लिए। 97 ईयर्स के एज में इनका डेथ हो गया है। अगले क्वेश्चन को देखिए, in January 2024 classical singer Prabha Atre has passed away at the age of 91। In which year was she awarded the Padma Vibhushan? Very very important question. तो फ्रेंड्स इनको दिया गया था पद्म विभूषण 2022 में। इनके बारे में बात करें तो देखिए, एमिनेंट क्लासिकल वोकलिस्ट और किराना घराना से बिलोंग करती हैं डॉक्टर प्रभा आत्रे, जिनका एट द एज ऑफ 91 यहाँ पे डेथ हो गया है पुणे में। Doctor Atre's contribution was honoured with several prestigious awards. इन्हें काफ़ी सारे अवार्ड्स दिए गए हैं। कौन कौन से अवार्ड्स हैं देख लीजिए। She was awarded with Sangeet Natak Akademi 1991 में दिया गया, पद्मश्री 1990 में, पद्म भूषण 2002 में और इंडिया का second highest civilian honour Padma Vibhushan 2022 में। फ्रेंड्स इनमें से एक डेफिनेटली आपके एग्जाम में आ सकता है, तो ये जो पॉइंट है ना आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको आप डबल स्टार कर लीजिएगा, ठीक है।
अगला question, in January 2024 the famous Urdu poet Munawar Rana has passed away at the age of 71। He was from which state? ये बिलोंग करते थे उत्तर प्रदेश से। अगला, in January 2024 Ustad Rashid Khan has passed away at the age of 55। He was from which state? तो फ्रेंड्स ये भी बिलोंग करते थे उत्तर प्रदेश से। आपका अगला question, which country's legendary footballer Franz Beckenbauer has passed away at the age of 78 in January 2024? तो फ्रेंड्स ये यहाँ बिलोंग करते हैं जर्मनी से। नेक्स्ट क्वेश्चन और आपका last question, in January 2024 professor Ved Prakash Nanda, an eminent figure of Indian diaspora, has passed away at the age of 90। Who was awarded the Padma Bhushan award in which year? तो फ्रेंड्स इन्हें पद्म भूषण दिया गया है 2018 में। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। तो फ्रेंड्स ये हो गए आपके सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, 70 प्लस क्वेश्चंस मैंने आपके साथ यहाँ पे डिस्कस किए हैं। सारे क्वेश्चंस आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट थे और मैंने आपको विथ एक्स्ट्रा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी यहाँ पे सब कुछ बता दिया है। ठीक है, अब आता है आपका टेस्ट क्वेश्चन। तो पहला टेस्ट क्वेश्चन है आपका, president Ebrahim Raisi has died at the age of 63 in a helicopter crash in May 2024। He was president of which country? तो इब्राहिम रईसी किस कंट्री के प्रेसिडेंट थे, आप हमें ये बताएं। अगला क्वेश्चन है, vice president Saulos Chilima who died in plane crash in June 2024 belongs to which country? तो यहाँ पे बताना है कि सोलोस चिलीमा ये इनमें से किस कंट्री से बिलोंग करते हैं। ठीक है, तो ये हो गए फ्रेंड्स आपके दोनों टेस्ट क्वेश्चंस जिसका आंसर आपको हमें कमेंट करके बताना है। साथ में फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहूँगी हमारे पेड पीडीएफ के वेबसाइट के बारे में, जो कि है W W W dot Ravi books P D F dot com. यहाँ पर आपको Ravi Sir की जीके एंड current affairs की जो पीडीएफ्स है ना, हिंदी एंड इंग्लिश मीडियम दोनों में मिल जाएंगी। रिसेंटली आपके लिए मई का जो monthly current affairs है इसका eBOOK यहाँ पे लॉन्च किया गया है, जहाँ पे आपको 550 plus M C Q and one line, one liner questions देखने को मिलेंगे और वो भी टॉपिक वाइज आपको ये सारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे। और इसके अलावा लास्ट 5 मंथ्स का जो current affairs का पीडीएफ है फ्रेंड्स, ये भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा, जहाँ पे जनवरी टू मई के सारे क्वेश्चंस यहाँ पे कवर किए गए हैं, राइट। तो इनमें से अगर कोई भी पीडीएफ आप परचेज़ करना चाहते हैं, आप हमारे वेबसाइट पे जाके इन्हें परचेज़ कर सकते हैं। ऑल राइट फ्रेंड्स, तो ये है हमारा आज का लास्ट स्लाइड। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करिएगा। मिलते हैं एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you and have a nice day.